हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. किसी भी लोकतंत्र में विपक्ष की बहुत बड़ी भूमिका होती है, यह बात हम जानते हैं। मेरे ख्याल से मेरे को आपको यह समझाने की आवश्यकता नहीं है कि अगर किसी भी सरकार को दमनकारी होने से रोकना है, किसी भी सरकार को अतिवादी होने से रोकना है, तो इसके लिए आपको लोकतंत्र में एक मजबूत, एक सशक्त विपक्ष जो है वो होना चाहिए। इसकी आवश्यकता तो हम सभी समझते हैं। लेकिन भारत में अगर आप विपक्ष को देखें भाई, और मैं किसी एक पार्टी विशेष की बात नहीं कर रहा हूं, अगर आप भारत में न सिर्फ केंद्र में बल्कि राज्यों में भी विपक्ष को देखें तो आमतौर पे विपक्ष जो है भारत में बड़ा असंगठित जैसा प्रतीत होता है। और यह अब से नहीं है, यह बहुत समय से है। आप अगर देखेंगे जब डॉक्टर मनमोहन सिंह की भी सरकार थी तब भी विपक्ष को बहुत संगठित नहीं था। विपक्ष में देखिए, एक होता है कि आप केवल आलोचना करते जाएं कि भाई सरकार सब गलत कर रही है, सरकार भ्रष्ट है, यह तो विपक्ष करता ही है। लेकिन एक दूसरे तरह का विपक्ष भी हो सकता है जो सरकार के कामों पर रिसर्च करे, सरकार के कामों में कमियां निकाले, सरकार से सवाल पूछे कि आपने ऐसा क्यों किया, हमारी रिसर्च तो कुछ और बताती है, कुछ और कर सकते थे। यह तब हो पाएगा जब विपक्ष जो है सरकार के कामों पर फोकस करके अध्ययन करे। और इसके लिए एक जो प्रक्रिया होती है जो ब्रिटेन में आमतौर पर होती है वेस्टमिनिस्टर सिस्टम में, जिसको हम कहते हैं shadow cabinet. Shadow cabinet क्या होती है कि भाई जैसे मान लीजिए कि, और यह ब्रिटेन में आमतौर पे चलती है, भारत में इसका कोई आधिकारिक तरीका नहीं है। Shadow cabinet मतलब जैसे एक तरफ तो है सत्ता पक्ष, जैसे प्रधानमंत्री हैं, ठीक है, वित्त मंत्री हैं, रक्षा मंत्री हैं, आपके कृषि मंत्री हैं, मैं कुछ नाम बता रहा हूं ऐसे, गृह मंत्री हैं, आपके उद्योग मंत्री हैं, वगैरह वगैरह, ये आपके मंत्रालय हैं। तो विपक्ष क्या करता है, इन सभी मंत्रालयों के समकक्ष अपना भी एक सांसद या विधायक जो है नियुक्त कर देता है। जैसे मान लीजिए, अगर अगर मैं ऐसे एग्जाम्पल के लिए कह रहा हूं, याद रखिएगा एग्जाम्पल के लिए बिल्कुल पूरी तरह से, कि अगर भारत में आज का विपक्ष एक shadow cabinet बनाए तो उदाहरण के लिए शैडो प्रधानमंत्री हो गए राहुल गांधी, ठीक है, शैडो प्रधानमंत्री हो गए आपके राहुल गांधी, क्योंकि वो विपक्ष के नेता हैं। शैडो वित्त मंत्री आप चिदंबरम साहब को बना सकते हैं, क्योंकि भाई वो वित्त विभाग संभाल चुके हैं बहुत समय तक। शैडो वित्त मंत्री आपके चिदंबरम साहब हो गए। शैडो रक्षा मंत्री आपके, आप किसी को भी बना दो, कोई भी नाम आप सजेस्ट कर दो यार, मल्लिकार्जुन खड़गे साहब को आपने शैडो रक्षा मंत्री बना दिया। शैडो आपके कृषि मंत्री कौन हो गए? शैडो आपके कृषि मंत्री, यार मुझे नाम याद नहीं आ रहे विपक्ष के नेताओं के, मान लीजिए आपने अखिलेश यादव को बना दिया, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं केवल। तो अब इसमें क्या होगा, एग्जाम्पल समझ रहे हो ना आप? तो अब क्या होगा, जैसे मान लीजिए कृषि विभाग का कोई भी प्रपोजल आता है तो अब उसकी केवल रैंडमली आलोचना नहीं होगी कि सरकार बेकार है, भ्रष्ट है, नहीं। तो जो शैडो कृषि मंत्री है उसका काम होगा कि भाई वो कृषि मंत्रालय की हर गतिविधि पर नजर रखे और क्या करे, अगर कृषि मंत्रालय, तो कृषि मंत्रालय की बहुत ऑर्गेनाइज्ड आलोचना आप कर सकते हैं, कृषि मंत्रालय के कामों में बहुत ढंग से कमी निकाल सकते हैं, क्योंकि आपका एक सांसद और उसकी पूरी टीम इस काम में लगी हुई है कि कृषि मंत्रालय क्या कर रहा है, हमको हर जानकारी पर सवाल पूछना है। तो आपको ऐसा नहीं लगता कि आलोचना की क्वालिटी जो है, सरकार से जो आप उत्तरदायित्व मांगते हो उसकी क्वालिटी सुधरेगी? बात मानते हो कि नहीं मानते? एक तो वरना तो अब क्या होता है वर्तमान विपक्ष में भा-, भारत में हमेशा से कि भाई आप बताओ क्यों नहीं हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, लेकिन अगर आप रिसर्च करके आओगे तो आप बेहतर सवाल पूछ सकते हो। तो यह होती है shadow cabinet व्यवस्था। यह मैं आज इसलिए पढ़ा रहा हूं कि Odisha में जो आपके भूतपूर्व मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक साहब, नवीन पटनायक ने क्या कहा है, क्या किया है, उनके जो 50 विधायक हैं, अपने 50 विधायकों की उन्होंने shadow cabinet बना दी है। बात समझ रहे हैं? तो यह हालांकि कोई आधिकारिक पद नहीं है, पर उन्होंने अपने एक ऑफिशियल लेटर जारी किया है और अपने 50 विधायकों को एक-एक विभाग की जिम्मेदारी दे, दे दी है और एक तरह से shadow cabinet बना दी है। इसका क्या तात्पर्य है आगे आपको बताऊंगा, लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा प्रतिज्ञा बैच जो है वो 22 तारीख तक उस पर लगी है बहुत बड़ी सेल। एजे लाइव कोड लगा के आप चौबीस नौ सौ निन्यानवे में जुड़ सकते हैं। रोज 3 घंटे की live class, mentorship, daily practice questions, pre और मेंस के मेंस के क्वेश्चंस का रोज आपको समाधान मिलेगा। प्री और मेंस की टेस्ट सीरीज, 18 प्रिंटेड किताबें आपके घर पे, और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो दो सुविधाएं। सबसे पहले तो आपकी फीस रिफंड हो जाएगी पूरी तरह से, और दूसरा आपको हम मेंस की तैयारी के लिए दिल्ली बुलाएंगे। आपका रहना, खाना, पढ़ना सब कुछ इसी खर्चे के अंदर समावेशित होगा। तो एजे लाइव कोड लगाइए और आज ही इस बैच से जुड़िए, ठीक है। तो भाई इस shadow cabinet का मतलब क्या है, देखिए इस बात को समझिए कि अभी एक तो भाई नवीन पटनायक साहब तो बहुत वर्षों से वहां मुख्यमंत्री थे, उनकी पार्टी के जो सदस्य थे वो भी कई कई दशकों से मंत्री रहे हैं। तो आमतौर पे यह माना जाता है कि Odisha में जो अभी सरकार बनी है, जो अभी नई सरकार बनी है आपके मोहन मांझी साहब की, ये सरकार जो है ये कम अनुभवी है। यह माना जाता है कि ये सरकार जो है इसके पास अनुभव की अभी कमी है, जबकि विपक्ष जो है, विपक्ष ज्यादा अनुभवी है। भाई बीजू जनता दल के जो लोग हैं वो तो दशकों से सत्ता में रहे हैं, ये ज्यादा अनुभवी हैं। तो ऐसे में क्या हुआ है कि नवीन पटनायक साहब ने ये जो shadow cabinet बना दी है, इस shadow cabinet के कारण यहां पर क्या हो रहा है कि इन्होंने अपनी पार्टी के सीनियर सदस्यों को यह जिम्मेदारी सौंपी है कि आप क्या करेंगे, आप अलग-अलग विभाग के मंत्रियों पर नजर रखेंगे, इस विभाग के कामों पर आप जो है विस्तार से नजर रखेंगे, रिपोर्ट बनाएंगे, चर्चा करेंगे और सवाल पूछेंगे। तो यह माना जा रहा है कि ऐसी परिस्थितियों में जबकि सरकार बहुत ज्यादा अनुभवी नहीं है, ऐसी परिस्थितियों में इस बात से यह लाभ आपको मिलने की बहुत ज्यादा आशंका है, बहुत ज्यादा लाभ मिल सकता है कि भाई सरकार को जो है घेरने में, सरकार का उत्तरदायित्व तय करने में यह अनुभवी विपक्ष बहुत ज्यादा काम आ सकता है। तो भारत में पहली बार इस तरह से विस्तृत तरीके से shadow cabinet की घोषणा करी गई है। हालांकि कई बार ऐसा प्रयास किया गया है, जैसे जो नोट्स में बना के लाया हूं उसमें लिखा है कि मध्य प्रदेश में भी 2014 में कांग्रेस ने shadow cabinet जैसी कुछ शुरुआत करी थी, लेकिन क्या होता है सारी शुरुआतें दो चार महीने चलती हैं फिर रुक जाती हैं। भारतीय जनता पार्टी ने भी महाराष्ट्र में, गोवा में, दिल्ली में जब जब इन सब राज्यों में वो विपक्ष में थी तब उसने shadow cabinet जैसा कुछ बनाया था, लेकिन ये सारे जो काम थे कोई इनको बहुत गंभीरता से बहुत लंबे समय तक नहीं किया गया। लेकिन चूंकि एक राज्य स्तर का दल है बीजू जनता दल, जो कि आमतौर पर Odisha के बाहर कहीं ज्यादा प्रभावी है नहीं, और उसके अध्यक्ष की ओर से इस बार पहली बार shadow cabinet बनाया गया है, तो इस बात की संभावना है कि Odisha भारत का एक ऐसा राज्य बन सकता है जहां पर shadow cabinet का जो ये एक्सपीरियंस है, shadow cabinet का जो एक तजुर्बा है, ये बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकता है। क्या इससे आमतौर पे जो विधानसभा में चर्चाएं हैं उनके स्तर में बढ़ोतरी होती है या फिर नहीं होती, यह हमको आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन अभी के लिए यह बहुत ही ज्यादा स्वागत योग्य कदम है। ब्रिटेन में आमतौर पे होता है, भारत में हमको देखना होगा, Odisha की विधानसभा पे हम नजर रखेंगे कि भाई वहां पर क्या जो तर्क वितर्क की प्रक्रिया है क्या वो सुधरी है या फिर नहीं सुधरी है। अभी के लिए इतना ही। जाते जाते आपको फिर से बता दूं कि हमारा P2I बैच, प्रतिज्ञा बैच जो है उस पर 22 तारीख तक सेल है। एजे लाइव कोड लगा के चौबीस नौ सौ निन्यानवे में आप उस बैच से तुरंत जुड़ सकते हैं। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.